Imran Saifi, आप सभी देख रहे हैं मोटिवेशनल टेक्नोलॉजी। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आने वाली हमारी हर वीडियो आप लोगों को प्राप्त हो सके। आज हम गंगा एक्सप्रेसवे पर गुड न्यूज़ देने जा रहे हैं सभी किसान भाइयों को, और वो घड़ी आ गई है जिसका किसानों को इंतजार था गंगा एक्सप्रेसवे में भूमि अधिग्रहण को लेकर। और आज हम बात करेंगे गंगा एक्सप्रेसवे में भूमि अधिग्रहण के मुआवजे को लेकर, और एक रणनीति बनाई जा रही है गंगा एक्सप्रेसवे में, एक नीति तैयार की जा रही है कि गंगा एक्सप्रेसवे में जिन किसान भाइयों की जमीन जा रही है उन किसान भाइयों के परिवार में से एक व्यक्ति को सरकारी नौकरी दी जाएगी। ये किसानों को बहुत ही बेहतर सुविधा और बेहतर से बेहतर मुआवजा देने की रणनीति तैयार की जा रही है। दोस्तों, यूपीडा के मुख्य सचिव अतुल कुमार गुप्ता से खास बातचीत और मीडिया की वार्ता से उन्होंने बताया है, जिस तरह से उत्तर प्रदेश के अंदर या भारत के अंदर जो भी एक्सप्रेसवे तैयार किया जाता है उसके अंदर ज़्यादा कठिनाइयाँ होती है। किसान दिन प्रतिदिन धरना प्रदर्शन करते हैं मुआवजे को लेकर, और जो बाधाएं आती है एक्सप्रेसवे बनने पर उसमें बहुत ज़्यादा खर्चा आता है और बाधाएं ज़्यादा आती है। इसलिए उत्तर प्रदेश के सीएम श्री योगी आदित्यनाथ जी ने आदेश दिया है कि गंगा एक्सप्रेसवे में जो अब तक अड़चन आ रही थी और समय से इसको कंप्लीट किया जाए गंगा एक्सप्रेसवे, इसलिए एक ऐसी रणनीति और एक ऐसी नीति तैयार की जा रही है जिसमें किसान को बेहतर से बेहतर मुआवजा दिया जाएगा और उसके परिवार वाले को ही एक को नौकरी दे दी जाएगी। गंगा एक्सप्रेसवे में इस प्रोजेक्ट की ये रणनीति तैयार की जा रही है और जल्द ही ये कैबिनेट में मंजूरी पास होते ही ये सभी जो उत्तर प्रदेश में आने वाले और भी एक्सप्रेसवे बनाए जाएंगे उसके अंदर ये नीति लागू कर दी जाएगी। और गंगा एक्सप्रेसवे की को लेकर जिस तरह से आप ये गंगा एक्सप्रेसवे एक अपने आप में एक चर्चित विषय बना हुआ है, जिस तरह से यूपीडा के अधिकारी गंगा एक्सप्रेसवे को लेकर कार्य कर रहे हैं, उसी चीज़ को देखते हुए ganga expressway के भूमि अधिग्रहण उत्तर प्रदेश के सीएम श्री योगी आदित्यनाथ जी ने बोला है कि ganga expressway का जो भूमि अधिग्रहण है उसको सिक्स मंथ में किया जाए। ये नीति तैयार की गई है और दिसंबर के माह में जो है ganga expressway की जो सूची है वो सभी किसान भाइयों को बता दी जाएगी। और ganga expressway में भूमि अधिग्रहण के मुआवजे को लेकर भी एक नीति तैयार की जा रही है जिसमें किसानों को ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर मुआवजा मिल सके और आगे चल के इस ganga expressway में कोई अड़चन पैदा ना हो, जिससे इसका कार्य रुक सके। इसलिए यूपीडा पहले से ही ये तैयारी करने में लगा हुआ है और ganga expressway में किसानों को बेहतर मुआवजा देने के लिए ये नीति तैयार की जा रही है। मुख्य सचिव अतुल कुमार गुप्ता जी ने ये बताया है। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो शेयर और लाइक और कमेंट करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।